तो यार cyber security में इंटरेस्टेड हैं, ethical hacking सीखना चाहते हैं, एक अच्छे एथिकल हैकर बनना चाहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये हो रहा है कि यार क्या करें, कैसे करें, किस तरह सीखें, क्या स्टेप्स फॉलो करें, कोई गाइड करने के लिए नहीं है। तो आज के इस वीडियो में मैं इन लोगों के लिए आया हूँ सिक्स इंपॉर्टेंट स्टेप जो आपको फॉलो करने चाहिए एक अच्छे एथिकल हैकर बनने के लिए। ओके, तो ये सारे जो स्टेप्स हैं मैंने पर्सनली यूज़ किया है एक अच्छे एथिकल हैकर बनने के लिए। तो यहाँ पे मैं दावा नहीं करता कि ये सारे के सारे स्टेप आपके लिए भी यूज़फुल होंगे, लेकिन यहाँ पे कुछ ना कुछ स्टेप्स आपके लिए ज़रूर यूज़फुल हो सकते हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा अगर आप भी जानना चाहते हैं इन सारे के सारे सिक्स स्टेप्स के बारे में और कैसे आप एक अच्छे एथिकल हैकर बन सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे Step 1 जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है और ऐसे बहुत सारे लोग इसको मिस कर देते हैं और इसको फॉलो नहीं करते। ओके, तो Step 1 जो है वो है बी Practical. ओके, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सिर्फ बुक्स में चले जाते हैं और रट्टा मारते हैं, कोड्स रट्टा मारते हैं, सॉफ्टवेयर्स को रट्टा मारते हैं और सोचते हैं कि यार इसको करने से हम एथिकल हैकर बन सकते हैं, लेकिन ये बहुत गलत है। यहाँ पे आपको 90 टू 95% आपको Practical बनना पड़ेगा, प्रैक्टिकली थिंग्स करना पड़ेगा। जैसे कि यार एक सर्जन है, अगर उनको सर्जरी करना है तो यहाँ पे उनको प्रैक्टिकली पहले करना पड़ता है। ऐसे बहुत सारे Practical थिंग्स वो करते हैं, वो सिर्फ बुक से नहीं सीखते, ज़्यादा से ज़्यादा वो प्रैक्टिकली करते हैं। 90 टू 95% वो Practical करते हैं तभी वो सर्जन बनते हैं। सिमिलरली एथिकल हैकर बनने के लिए आपको 90 टू 95% प्रैक्टिकली आपको करना पड़ेगा। आपको जानना पड़ेगा कि यहाँ पे क्या है, किस तरह सॉफ्टवेयर चलते हैं, किस तरह कोड्स चलते हैं, क्या कोड्स एग्जीक्यूट करते हैं, किस तरह ये काम करते हैं। ओके, आपको नेटवर्किंग और सॉफ्टवेयर, ऑपरेटिंग सिस्टम्स के बारे में सीखना पड़ेगा, कोड्स के बारे में सीखना पड़ेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है कि यार आप बी Practical. ओके, आप सिर्फ बुक से मत सीखिए, ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। ओके, तो बढ़ते हैं हमारे सेकंड स्टेप की तरफ। ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, ये है लर्न लिनक्स। ओके, यहाँ पे बहुत सारे ऐसे आपको वीडियोस मिल जाएंगे यूट्यूब पे जो बताते हैं कि यार आप विंडोज़ को यूज़ करके, मैक ओएस को यूज़ करके आप Ethical Hacking सीख सकते हैं। मुझे पता नहीं कैसे ये करते हैं, लेकिन पर्सनली यार यहाँ पे जो लिनक्स है वही एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, वही एक इम्पॉर्टेंट वस्तु है हमारे लिए जो Ethical Hacking सीखने के लिए हमें चाहिए ही चाहिए और इसको हमें अपना दोस्त बनाना पड़ेगा। ओके, अगर आप Ethical Hacking में एक अच्छा साथी चाहते हैं, एक अच्छी पार्टनर, अच्छा पार्टनर चाहते हैं, तो आप काली लिनक्स को अपना पार्टनर बनाइए। ओके, इस ऑपरेटिंग सिस्टम को आप बहुत फ्रेंडली बनाइए, आप इसके साथ बहुत ही घुल मिल जाए, जैसे आप विंडोज़ के साथ हैं, मैक ओएस के साथ हैं, इस काली लिनक्स के साथ भी आप घुल मिल जाइए, इसके साथ फ्रेंडली हो जाइए और इसके सारे कमांड्स, एडवांस से लेके बेसिक कमांड, इन सबको आराम से आराम से सीखिए, इसके बारे में जानिए, तब आप एक अच्छे एथिकल हैकर बन सकते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, लर्न लिनक्स। आप काली लिनक्स को बहुत फ्रेंडली ऑपरेटिंग सिस्टम अपना बनाइए। ओके, तो बढ़ते हैं हमारे Step 3 की तरफ, get yourself a ethical hacking course. Okay, यहाँ पे मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप यूट्यूब पे जाके Ethical Hacking सीखिए। हाँ, यूट्यूब पे भी बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे यूट्यूबर्स हैं, जैसे कि मैं ही आपको Ethical Hacking सिखाता हूँ, मतलब प्रैक्टिकली नहीं लेकिन ethical hacking related software stuffs के बारे में आपको बताता रहता हूँ। इस तरह के वीडियोस को आप देख के थोड़े बहुत तो Ethical Hacking रिलेटेड स्टफ आप पता चल जाएगा, लेकिन यहाँ पे मैंने बोला था कि आपको प्रैक्टिकली सीखना पड़ेगा, लेकिन यूट्यूब पे Ethical Hacking प्रैक्टिकली सिखाना इलीगल होता है। यहाँ पे छोटे मोटे हैकिंग आप सीख सकते हैं यूट्यूब पे, ओके, लेकिन एडवांस जो, अ, हैकिंग होते हैं और जो इंपॉर्टेंट हैकिंग होते हैं वो नहीं सीख सकते। तो अगर आपको सीखना है तो आपको अलग सोर्स से सीखना पड़ेगा। यहाँ पे एक वेबसाइट है यूडमी, वहाँ से भी आप सीख सकते हैं। मैंने भी वहाँ से बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में सीखा है, और ईसी काउंसिल नाम का भी है, वहाँ पे भी आप सीख सकते हैं। वहाँ पे हालांकि आपको सर्टिफिकेट्स भी प्रोवाइड करते हैं, ओके, तो वहाँ पे भी आप जाके सीख सकते हैं। लेकिन ईसी काउंसिल थोड़ा बहुत, अ, महंगा है और यूडमी थोड़ा बहुत सस्ता है, ओके, यही डिफरेंस है। लेकिन यूट्यूब पे आप थोड़े बहुत Ethical Hacking नॉलेज आप रख सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली आप नहीं सीख सकते यूट्यूब पे। जैसे कि मेरे चैनल में भी आप जाके देख सकते हैं कि यार मैंने किसी भी तरह के प्रैक्टिकल रिलेटेड स्टफ मैंने ज़्यादा बताया नहीं, ओके। जैसे कि यूट्यूब पे Ethical Hacking सिखाना इलीगल है, हालांकि मैंने एक वाईफाई रिलेटेड हैकिंग सिखाया था, लेकिन वहाँ पे मैंने आप कंप्लीट कोड्स नहीं बताए थे कि आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो सिर्फ मैंने आपको दिखाया था। मैं आपको बताता हूँ कि आप किस तरह के सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं, कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या अटैक्स होते हैं, क्या क्या वर्नेबिलिटीज़ होते हैं, कैसे पेनिट्रेशन टेस्टिंग करते हैं, ये सारे के सारे मैं आपको थोड़ा बहुत बताता रहता हूँ, ओके। तो गेट योरसेल्फ अ कोर्स, एक अच्छा कोर्स लीजिए जो आपको एक अच्छी Ethical Hacking गाइड बन सके। तो जित बिना कोई सोर्स के आप Ethical Hacking तो नहीं सीख सकते, तो आप, आपको एक अच्छा कोर्स लेना पड़ेगा, ओके। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, Step 3। तो बढ़ते हैं हमारे Step 4 की तरफ। ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, हालांकि यहाँ पे सारे के सारे इंपॉर्टेंट स्टेप ही हैं। तो यह Step 4 है get a basic knowledge of coding languages. यहाँ पे हालांकि बहुत सारे ऐसे कोडिंग लैंग्वेजेस हैं जैसे कि C, C plus plus, C sharp, Java, Python, Ruby, ऐसे बहुत सारे कोडिंग लैंग्वेजेस है। तो आपको इन कोडिंग लैंग्वेजेस में थोड़े बहुत नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि हमारे हमारे जितना भी Ethical Hacking सॉफ्टवेयर है वो इन कोडिंग लैंग्वेज पे ही रिलेटेड है, ओके। जैसे हमारे शेरलॉक हो गया, वो भी एक सोशल इंजीनियरिंग सॉफ्टवेयर है, उसको यूज़ करके आप किसी भी तरह के आईडीज़ को ट्रैक कर सकते हैं, फेसबुक आईडीज़ ट्रैक कर सकते हैं, ओके। किसी भी तरह के पर्सन के थिंग्स को, मतलब कि सोशल इंजीनियर, सोशल मीडियाज़ को ट्रैक कर सकते हैं, ओके। तो वो रिलेटेड है पाइथन पे, ओके। तो ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जो इन कोडिंग लैंग्वेजेस पे रिलेटेड हैं, तो आप इन सब कोडिंग लैंग्वेज से थोड़े बहुत बेसिक आपको आना चाहिए। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, हालांकि मैं रिकमेंड करता हूँ, लेकिन ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, एक अच्छी बात है, एक प्लस पॉइंट होगा आपके लिए, लेकिन ये भी एक रिकमेंडेड स्टेप है, ओके। तो बढ़ते हैं हमारे फिफ्थ स्टेप की तरफ। ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, जैसे मैंने आपको पहले बताया। तो Step 5 है Make yourself a note okay तो मैंने याद है मैंने आपको बोला था कि यार आप प्रैक्टिकली थिंग्स कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे कोड्स होते हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं, तो यार यहाँ पे हर एक कोड आप याद नहीं रख सकते ओके तो इसके लिए उन कोड्स के आप नोट्स बनाइए, अपनी पर्सनल नोट्स बनाइए ओके किसी भी किसी के भी नोट्स को आप कॉपी मत कीजिए, हालांकि मेरे पास भी अपना खुद का पर्सनल नोट्स है। तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है जो बहुत सारे लोग मिस कर देते हैं, बहुत सारे लोग फॉलो नहीं करते, नोट्स नहीं बनाते, तो बाद में उनको परेशानी होती है कि यार क्या कोड था, कौन सा सॉफ्टवेयर था, कब कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो ये याद करने में थोड़ी बहुत तकलीफ़ होती है। तो इसी इसको अवॉइड करने के लिए आपको नोट्स बनाना ज़रूरी है। तो अगर आप Ethical Hacking सीख रहे हैं तो पैरेलली आप नोट्स बनाइए उसके रिलेटेड और लिखिए कि यार ये कोड इसके लिए यूज़ किया जाता है, ये सॉफ्टवेयर इसके लिए यूज़ किया जाता है। तो नेक्स्ट टाइम जब आप उसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो आपको याद रहेगा, अगर आपको याद नहीं रहेगा तो आप उस नोट्स में देख के लिख सकते हैं आराम से, मतलब कि एग्जीक्यूट कर सकते हैं आराम से। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है कि यार मेक योरसेल्फ अ नोट। एक एथिकल हैकर के पास अपना खुद का ethical hacking notes codes codes का नोट्स होना चाहिए ओके तो ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो बढ़ते हैं हमारे लास्ट और सिक्स्थ स्टेप की तरफ। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो सिक्स स्टेप है कि यार नेवर स्टॉप लर्निंग। हालांकि Ethical Hacking में बहुत सारे ऐसे vulnerabilities, viruses, software day to day update होते रहते हैं, डे टू डे नए नए वायरसेस क्रिएट होते हैं, नए नए वर्नेबिलिटीज़ क्रिएट होते हैं। तो इन सबको जानने के लिए, इन सबको सीखने के लिए आपको अप टू डेट रहना पड़ेगा। तो Ethical Hacking में किसी भी तरह के फुल स्टॉप नहीं है, यहाँ पे सिर्फ कॉमा है, आप यहाँ पे फुल स्टॉप नहीं रख सकते अपने Ethical Hacking skills में। तो आप डे टू डे कुछ ना कुछ नया तो सीखेंगे ही Ethical Hacking में। तो आप फुल स्टॉप मत रखिए, कॉमा चाहे तो रख सकते हैं, लेकिन फुल स्टॉप बिल्कुल मत रखिएगा एक Ethical Hacking रिलेटेड स्टफ्स में। तो नेवर स्टॉप लर्निंग, यहाँ पे डे टू डे नए नए वेलनेबिलिटीज़ आते हैं तो इनको लर्न कीजिए, नए नए सॉफ्टवेयर्स को लर्न कीजिए, यहाँ पे रोकिए मत अपने लर्निंग स्किल्स को। तो यहाँ पे कोई भी ethical hack hundred percent ethical hacking related stuff, computer related stuff आता नहीं है उसको ओके। तो हर हर एक अपने हिसाब से वो प्रोफेशनल है, अपने थिंग्स में प्रोफेशनल है, कोई कोई अपने अपने हिसाब से प्रोफेशनल है ओके। तो आप भी अपने अपने हिसाब से प्रोफेशनल बने। आप देखिए कि आपको किस फील्ड में इंटरेस्ट है। हालांकि यहाँ पे Ethical Hacking में बहुत सारे ऐसे फील्ड्स होते हैं, तो आप देखिए किस फील्ड्स में इंटरेस्टेड हैं। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप है कि नेवर स्टॉप लर्निंग ओके। तो ये था हमारे सिक्स स्टेप्स जो आप फॉलो करके एक अच्छे एथिकल हैकर बन सकते हैं, प्रोफेशनल एथिकल हैकर बन सकते हैं। हालांकि अगर आप इन स्टेप्स में किसी भी तरह का डाउट्स है तो कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा, मैं उनका आंसर ज़रूर दूंगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि मैं भी यहाँ पे Ethical Hacking रिलेटेड स्टफ और software related vulnerabilities related up to date रखता हूँ आपको Ethical Hacking में। तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ethical hacking, technology related stuff, unboxing related stuff देखने का हमारे चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिए, वीडियोस को शेयर कीजिए। मिलता हूँ आप सबसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप एक्सप्लोरिंग, कीप लर्निंग।